Hello students, welcome back to the channel Dinesh sir. इस वीडियो में हम बात करेंगे उन सारे बच्चों की जिनके ट्वेल्थ के रिजल्ट निकल चुके हैं और वो कुछ सब्जेक्ट में फेल हो चुके हैं, या तो अभी टेंथ के रिजल्ट निकलने के बाद कुछ सब्जेक्ट में फेल होंगे, या तो वो सारे बच्चे जो पहले जो है एग्ज़ाम दिए थे टेंथ और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का और जो पहले फेल थे बट किसी कारण से उन्होंने मार्च में एग्ज़ाम नहीं दी थी और वो repeater एग्ज़ाम या compartment exam जिसको हम बोल सकते हैं, इम्प्रूवमेंट एग्ज़ाम बोल सकते हैं, उसका वेट कर रहे थे कि जुलाई में होती है हर बार ये एग्ज़ाम, जुलाई 2020 में, जून में इसका फॉर्म निकलता था। लेकिन जैसे कि आप जानते हो कि जून में जो रिज़ल्ट आने वाला था वो जुलाई में आया है। फॉर्म भरने की जो डेट है रिजल्ट के नोटिफिकेशन के साथ ही आती थी, लेकिन इस बार जो रिजल्ट का डेट आया, अनाउंसमेंट हुआ, उसके साथ repeater exam, improvement exam, private exam के बारे में कोई भी नोटिफिकेशन नहीं रिलीज किया गया। क्यों ऐसा क्यों, और आखिर ये एग्ज़ाम होगी या नहीं होगी, और होगी तो कब होगी, इन सारे बातों को हम जो है इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले बता दूं स्टूडेंट, जो ये repeater एग्जाम होती है वो जून में रिजल्ट निकलने के बाद तुरंत जुलाई में लिया जाता है, जिससे क्या होता है कि जो एडमिशन प्रोसेस होता है करंट ईयर का, उसमें जो repeater बच्चे होते हैं या फेल बच्चे होते हैं एक दो सब्जेक्ट में या दो से ज़्यादा सब्जेक्ट में, वो बच्चे इसी साल एडमिशन लेते हैं जिससे उनका साल बच जाए। ऐसा कुछ सालों से चल रहा है। लेकिन अब जो जुलाई तो चला गया, जुलाई में एग्ज़ाम होती थी, अब ये repeater एग्ज़ाम कब होगी तो कोई नोटिफिकेशन आया नहीं है अभी तक जैसा आना चाहिए था। जो फेल बच्चे हैं कुछ सब्जेक्ट में, उनकी एग्ज़ाम लेने के लिए गवर्नमेंट के पास एक ऐसा मौका, जो फेल बच्चे थे उनकी एग्ज़ाम अगर लेना भी हो तो किस तरह से ली जाए। अभी जो माहौल है, ऐसे माहौल में जो भी एग्ज़ाम्स पहले से अरेंज थी अप्रैल में, मार्च में, फिर उसके बाद जून जुलाई में, सारी की सारी एग्ज़ाम पोस्टपोन कर दी जा रही है या तो कैंसिल कर दी जा रही है। तो अगर गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन निकाला और एग्जाम की कोई डेट डिक्लेयर भी कर दी अगस्त या सितंबर में, और आगे चल के सिचुएशन ठीक नहीं रही, तो वो एग्जाम भी कैंसिल करनी पड़ जाएगी या तो पोस्टपोन करना पड़ जाएगा। इसीलिए गवर्नमेंट ने अभी तक कोई डेट डिक्लेयर नहीं की। लेकिन आने वाले दिनों में अगर कोई डेट डिक्लेयर होता है Maharashtra Board की तरफ से, तो अक्टूबर के आसपास की डेट रिलीज हो सकती है। ये जो एग्जाम्स जुलाई में होती थी वो अक्टूबर में होने के चांसेस हैं। अगर दूसरा जो बोर्ड के सामने ऑप्शन ये है कि सिचुएशन ठीक ना रही एग्ज़ाम लेने की सितंबर अक्टूबर में भी, तो हो सकता है कि आने वाले साल में जो मार्च में एग्ज़ाम होती है, हर साल की जो रेगुलर एग्ज़ाम होती है, उसी के साथ जो ये repeater exam, improvement exam और Private एग्ज़ाम जो है ली जाएगी। तो ये दो ऑप्शन है Maharashtra Board के पास। ये सब क्लियर होगा Maharashtra Board की तरफ से आने वाले नोटिफिकेशन से। Maharashtra Board का जो सर्कुलर आएगा repeater एग्जाम और Private एग्जाम, इंप्रूवमेंट एग्जाम को लेकर, वो मैं तुरंत इस चैनल पर अपडेट करूंगा जैसे ही रिलीज होगा, ताकि आप सभी को जो डेट पता चले। इसके लिए आपको क्या करना होगा, इस चैनल से बने रहना है, चैनल के चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, बेल आइकन बटन दबा के रखो, ताकि आपको मेरे नोटिफिकेशन जो है मिलते रहें। मैं कोशिश करूंगा जो भी नोटिफिकेशन आएगा, जो भी सर्कुलर आएगा, डेट रिलीज होगी, आप तक पहुंचाने की। इसके साथ ही बता दूं कि जो Private स्टूडेंट होते हैं, जो समझो नाइन्थ फेल थे या नाइन्थ के पहले कोई स्टैंडर्ड फेल थे, डायरेक्ट टेंथ देना चाहते हैं, या जो स्टूडेंट टेंथ दे चुके थे जिनको डायरेक्ट ट्वेल्थ देना है बिना इलेवन दिए, या जो इलेवन में फेल थे उनको ट्वेल्थ देना है, ऐसे स्टूडेंट को हम लोग बोलते हैं Private एग्जाम दे रहे हैं फॉर्म नंबर सेवनटीन भर के। वो भी जून में आ जाता है, लेकिन वो अभी तक आया हुआ नहीं है, उसका कोई नोटिस नहीं है। जैसे ही वो फॉर्म आएगा, रिलीज होगा, तो उसका भी मैं आपको जानकारी इस चैनल पर दूंगा। चैनल से बने रहो। बस इतनी सी जानकारी है repeater, इंप्रूवमेंट और Private एग्जाम के बारे में। बहुत से बच्चे मुझे बोल रहे थे आपने इसके बारे में कुछ नहीं बताया। मैंने पिछले हफ्ते इसके बारे में वीडियो दिया था, लेकिन रिजल्ट निकलने के बाद इसकी नोटिस आनी चाहिए थी, वो नहीं आया, इसलिए मैंने वापस आपको इसका इन्फॉर्मेशन दिया है। चैनल से बने रहो, जो भी अपडेट आएगा आप तक मैं जरूर पहुँचाऊँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही लेटेस्ट अपडेट के साथ।